बंदा जरा सव मीटर दौड ले तो हाफ जाता है लेकिन यह जो मालिक बनने की होड है उसमें कोई नहीं ठकता क्यूं है मनश्य के मन में इतनी अकांकशा कि वो मालिक बन ए सलां क्यूं दूसरे का मालिक बनने की अकांकशा है दूसरे के मालिक बनने में इतना रस क्यों है? बहुत मज़े की बात है क्योंकि हम अपने मालिक नहीं बन सके इसलिए जो अपना मालिक हो जाता है उसकी मालकियत की धारना ही खो जाती है लेकिन हम अपने मालिक नहीं है और उसकी कमी हम जिन्दगी भर दूसरों के मालिक होकर पूरा करते रहते हैं बहुत मज़ेकी बात है अपना मालिक होना एक आनन्द है तूसरे का मालिक होना सदा दुख इसलिए जितनी बड़ी माल्कियत होती है उतना बड़ा दुख पैदा हो जाता है जिन्दगी भर हम कोशिश करते हैं कि वो जो एक चीज चूग गई है हम अपने मालिक नहीं है समराट नहीं है खुद के वो हम दूसरे का मालिक बनके पूरा करने की कोशिश करते रहते हैं ये वैसा ही है जैसे कोई प्यास को आग से बजाने की कोशिश कर रहा हो और प्यास और बढ़ती चली जाए आग से प्यास नहीं बजाए जा सकते आग सकते हम जिसे गुलाम बनाते हैं, वो हमें भी गुलाम बना लेता है बड़े गुलाम वे ही हैं, जिन्हें दूसरों की समराठ होने का ब्रम पेदा हो जाता है और बड़े गरीब वे ही हैं, जो बाहर की समपती से भीतर की गरीबी मिटाना चाते हैं